नमस्कार, UNKIKALAMMERIAAWAJ में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं मालती जोशी जी द्वारा लिखी गई कहानी मानिनी। गाड़ी से सामान उतारते हुए बदलू ने बतलाया, मालकिन पूजा में बैठी हैं। बरामदे की सीढ़ियां चढ़ते हुए एक पल को ठिठक कर हमने आश्चर्य से भरकर एक दूसरे को देखा। बदलू अगर कहता कि मालकिन ब्रिज खेल रही हैं या शिकार पर गई हैं या कि सो रही हैं, दिन के दस बजे भी, तब भी इतना आश्चर्य न होता। पर भाभी जी और पूजा, बात मन में एकदम बैठती ही ना थी। सफ़र की थकान इतनी थी कि ड्राइंग रूम में आकर सोफे पर निढाल होकर पड़ रही। दुलारी ने चाय की ट्रे मेज पर लाकर रखी और पंखा फुल स्पीड पर खोल दिया। तभी जाकर कुछ होश आया। लड़कियां पता नहीं कब कहाँ छिटक गई थी। मैंने सिर्फ दो कप चाय बनाई, एक इनके लिए, एक अपने लिए। चाय का पहला दौर समाप्त होते होते भाभी जी दरवाजे में प्रकट हुई। श्रद्धा, क्षमा दोनों उनके हाथों से झूल रही थी। उनके कमरे में आते ही मैंने उठकर पांव छुए। उन्हें इस पलागन से बड़ी कोफ्त होती थी, पर मेरा संस्कारी मन सिर्फ हाथ जोड़ देने से तृप्त नहीं होता था। हमेशा पीठ पर धौल जमाने वाला उनका हाथ इस बार कुछ थरथराता सा लगा। Old girl, you are looking quite maternal today, इन्होंने उनके दोनों कंधे पकड़कर कहा। देवर भाभी का अभिवादन इसी तरह हुआ करता था। उत्तर में भाभी जी ने इनके सर पर हल्की सी चपत लगा दी और सामने वाली कुर्सी पर फैलकर बैठती हुई बोली, मड़ी, केटली में कुछ छोड़ा हो तो एक कप बना दें झटपट। दुलारी, बेबी लोगों को झाड़ कर साफ करो और नाश्ता करवाओ। लाख छोटी थी पर श्रद्धा क्षमा इस आदेश को भली भांति समझती थी। चुपचाप दुलारी के पीछे चल दी। मैंने चैन की एक सांस ली और चाय बनाने लगी। उन्हें चाय का कप थमाकर मैं इत्मीनान से बैठी उनकी बातें सुनती रही। मेरी भूमिका हमेशा श्रोता की ही रही थी। मुझे उन लोगों की तरह खुलकर हंसना बोलना कभी आया ही नहीं। तटस्थ भाव से उन दोनों की बातें सुनते हुए मैंने लक्ष्य किया कि भाभी जी सचमुच बड़ी मैटरनल लग रही थीं। वे वैसी ही लग रही थी जैसी मैं उन्हें हमेशा देखना चाहती थी। इसके पहले जब भी उन्हें देखती थी, मन में एक कसक, एक ईर्ष्या सी उठती थी। कैसी हैं ये भाभी जी, साल के साल इन पर से गुजर जाते हैं और अपना कोई पद चिन्ह भी नहीं छोड़ते।
उनके इस अम्लान रूप यौवन का रहस्य जानने की उत्सुकता को मैं बड़ी कठिनाई से दबा पाती थी। एक बार घर में मैंने उनके इस चिर नवीन सौंदर्य का ज़िक्र किया था तो दादी एकदम बिफर पड़ी थी। हाय, उस शरीर ने झेला ही क्या है जो मैला होगा। औरत घर के लिए, बच्चों के लिए तिल तिल खटती है, जब ही ना बूढ़ी होती है। दादी की बात शायद सच थी, लेकिन मुझे उनका स्वर अच्छा नहीं लगा था। भाभी जी को लेकर मेरे पीहर में बड़ी आलोचनाएँ होती। हाय, मड़ी की जिठानी तो एकदम मर्दानी लगती है, चाची कहती। आँखों में नाम की शर्म नहीं है, मर्दों में ऐसे बराबरी से उठती बैठती है। बुआ भुनभुनाती। गनीमत थी कि भाभी जी मेरे रिश्तेदारों के सामने सिर ओढ़कर बड़ी शालीनता से पेश आती। मैंने भी ब्रिज क्लब की या शिकार पर जाने की बात उन लोगों को बताई नहीं थी, नहीं तो पता नहीं कितने कमेंट्स होते। दोनों पक्षों के आचार विचारों में जब बहुत ज़्यादा अंतर होता है, ऐसी ही मुसीबत हो जाती है। मड़ी बड़ी चुप चुप बैठी है, क्या सोच रही है? भाभी जी का ध्यान अब मेरी ओर गया। कुछ नहीं, पूरी रात का सफ़र था ना, इसी से सिर चकरा रहा है, मैंने हड़बड़ाते हुए कहा। देखा भाभी, पूरे रास्ते ड्राइविंग मैंने की है और चक्कर इसे आ रहे हैं, इन्होंने मुँह बनाकर कहा। पुअर लिटिल थिंग, जा नहा धोकर आराम कर ले, खाने के समय मैं उठा लूँगी, भाभी जी ने मुझे पुचकारते हुए कहा और मुझे फिर एक बार लगा कि बहुत ज़्यादा मैटरनल हो गई हैं। दूसरे दिन सुबह जल्दी ही आँख खुल गई। इनके कॉलेज की वजह से आदत जो पड़ गई थी, सुबह छः के बाद नींद ही नहीं आती थी। हाथ मुंह धोकर ठाकुर जी को प्रणाम करने गई तो देखा भाभी जी पूजा घर में पहले से बैठी थी। सद्य स्नात चेहरे पर ऐसा प्रशांत भाव था कि डिस्टर्ब करने का मन नहीं हुआ। दूर से ही नमस्कार कर रसोई में चली आई। दुलारी सुबह की चाय की तैयारी में व्यस्त थी। मुझे उसने वहीं एक कप बनाकर दे दी। भाभी जी रोज इतनी जल्दी उठाती हैं? चाय लेते हुए मैंने पूछा। नहीं जी, छोटे भैया मजाक बनाएंगे, तासे जल्दी निपट लेते हैं, दुलारी ने बतलाया। पर पहले तो कभी नहीं देखा। मैंने कल से संचित आश्चर्य को वाणी दी। बहू रानी, उम्र बढ़त का है सो अपने आप भगवान याद आ जात है। दुलारी का तर्क शायद ठीक था। ऐसे कितने ही लोगों को देखा जो जीवन भर घोर नास्तिक बने रहे थे, पर जीवन के संध्या काल में जिनकी भगवत भक्ति अचानक जाग उठती थी। लेकिन उन सर्वसाधारण लोगों में भाभी जी को भी गिन लेना मुझे नहीं रुचा। हर चीज़ को तर्क की कसौटी पर कसना उनकी आदत थी। अंधविश्वास और रूढ़िवादिता से तो उन्हें बेहद चिढ़ थी। मेरा उन्होंने कई बार मजाक बनाया था। दुलारी से तो उनकी झड़प हमेशा ही होती जाती है। गवई गंवाओं की वह लड़की अनेक शगुन अशगुन और दिन कुदिन के फेर में पड़ी रहती। भाभी जी को अक्सर ही टोकती रहती, अमुक दिन नई साड़ी मत पहनो, अमुक दिन दक्षिण दिशा में मत जाओ, अमुक दिन लोहा जिन खरीदो। पर भाभी जी जब कारण पूछती तो उस क्यों का जवाब उसके पास नहीं होता था। हजारों लाखों की तरह उसने भी इन मान्यताओं को सिर नीचा करके स्वीकार कर लिया था। तब भाभी जी उसके स्नेहमय अनुरोध को टालकर नई साड़ी का उद्घाटन कर बैठती या नई ज़मीन के खरीद पत्र पर दस्तखत कर देती। तब दुख से, क्रोध से दुलारी बुदबुदा तक रह जाती। करना हो सो कर लो, तुम्हारा क्या, न आगे पाथ न पीछे पगहा। दुलारी की यही बात मुझे बुरी लगती। संतानहीन नारी के हिस्से आने वाले इस चिरंतन अपमान से भाभी जी बच नहीं पाई थी। उनका रूप, उनकी बुद्धि, उनका वैभव सब जैसे इस बिंदु पर आकर शून्य में खो जाते। इसी से शायद उनके पुरुष मित्रों की संख्या अधिक थी। तब महिलाओं के पास एक ही तुरुप का पत्ता होता था, उनके बच्चे और भाभी जी यहीं पर मात खा जाती थी। उनकी सी परिस्थिति में कई महिलाएँ आवश्यकता से अधिक भावुक हो जाती हैं, कई ऐसी शक्त हो जाती हैं कि दूसरों के बच्चों को जरा नहीं सह सकती। पर भाभी जी में यह असंतुलन कभी नहीं देखा। श्रद्धा क्षमा दिन भर उनके कमरे में धमा चौकड़ी मचाती रहती, उन्हें गाने के लिए, कहानी के लिए परेशान करती, उनकी चीज़ें इधर उधर बिखेरती, पर उन्होंने कभी खीज या परेशानी नहीं दिखाई। इतने संतुलित और सुलझे व्यक्तित्व वाली भाभी जी केवल बढ़ती हुई उम्र के डर से भगवान को पकड़कर बैठ जाएँगी, विश्वास नहीं होता था। मैंने इन्हें हँसते हुए बतलाया कि आपके डर से भाभी जी इतनी सुबह उठाई हैं। कहकर खुद ही डर गईं कि ये अभी बिस्तर छोड़कर उठ भागेंगे और पूजा के बीच में ही मजाक बनाकर परेशान कर देंगे। पर वैसा कुछ नहीं हुआ। ये बड़े गंभीर होकर सोचते हुए बोले, I think that old girl is not well, she is looking thinner.
What do you think? मैं चुप हो रही। भाभी जी का साढ़े पाँच फुटा व्यक्तित्व इतना भव्य था कि थोड़ा बहुत कम ज़्यादा मेरे समझ में आना मुश्किल था। पर इन्होंने बारह वर्ष की उम्र से उन्हें देखा था, माँ की तरह उन्हें चाहा था। इसी से शायद वे जान सके। भाई साहब अपने कैसेज को लेकर यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं, भाभी बेचारी अकेली। मुझे इनकी बात समझ में नहीं आ रही थी। भाई साहब का बाहर रहना कोई नई बात तो नहीं थी। कम से कम अपनी शादी के बाद से तो मैं यही देखती आ रही थी। देवास रोड पर बने अपने हैप्पी होम में भाभी जी अकेली रहती थी। बंगले से लगा फॉर्म था। गांव में थोड़ी सी ज़मीन थी। इंडस्ट्रियल एस्टेट में एक प्लास्टिक फैक्ट्री में पार्टनरशिप थी। सबकी व्यवस्था उन्हीं को देखनी होती थी। गर्मियों की छुट्टियों में हम लोग आ जाते थे मेहमान की तरह बस। शेष समय वे अकेले ही रहती थी। यह अकेलापन भी तो उनकी आदत बन गया था। हमारे आने के चार पाँच दिन बीत गए और ड्राइंग रूम में एक बार भी ब्रिज की बैठक नहीं जमी तो मुझे बड़ा अटपटा सा लगा। ठहाके मारती हुई उस लंबी चौड़ी महफिल के लिए चाय नाश्ता तैयार करते हुए मैं और दुलारी हाँफ उठते थे। उन्हीं पार्टियों के बिना हैप्पी होम की ज़िंदगी एकदम सूनी लग उठी थी। दुलारी ने बतलाया, मालकिन आजकल पत्ता छूती भी नहीं, साहब आते हैं तभी मंडली जमती है। भाभी का यह अचानक वैराग्य क्या सचमुच बढ़ती उम्र का प्रभाव था? मैं अक्सर सोचती रहती। एक दिन शाम को वे लड़कियों को लेकर इंदौर चले गए थे। मैं मशीन पर कुछ सिल रही थी। भाभी जी पता नहीं किस लिए मुझे पुकारती हुई कमरे में आई और एकदम चुप हो रही। मैंने मुड़कर देखा, वे एक कैलेंडर को एक टक देख रही थी। कैलेंडर ये दो दिन पहले ही लाए थे। श्री राम का बाल रूप था। उसे इन्होंने ठीक मेरे बिस्तर के सामने टांग दिया था। सुबह शाम इनके दर्शन कर लिया करना, इन्होंने शरारतन हाथ जोड़कर कहा था। इनका अभिप्राय समझकर मैं शर्म से लाल हो आई थी। इस समय भाभी जी के सामने पड़ जाने से बड़ी शर्म हो रही थी, पर उनकी मुख मुद्रा देखकर अपनी बात भूलनी ही पड़ी। कुछ कहने के लिए जैसे मैंने कहा, अच्छा कैलेंडर है ना, ये परसों लाए हैं। उन्होंने जैसे मेरी बात सुनी ही नहीं। बोली, मड़ी तू पहले एक गीत गाया करती थी ना?
ठुमक की चलत रामचंद्र, इस चित्र को देखकर उसी की याद आ गई है। याद है वह गाना? सुनाएगी? मैं तो हैरान रह गई। इसी गीत को लेकर देवर भाभी ने मेरी कितनी मजाक बनाई थी, मैं भूली नहीं थी। शादी के बाद प्रीति भोज वाले दिन जब फरमाइश हुई तो मैंने ठुमकी चलत रामचंद्र गाया था और जहाँ तक मेरा ख्याल है अच्छा ही गाया था। पर इनके चुनाव को लेकर मेरी जब मजाक बनी, उस प्यारे से भजन की इतनी इतनी पैरोडियाँ बनी कि मैं रोनी रोनी हुआई थी और आज भाभी जी ने उसी गीत की फरमाइश की थी। यही नहीं, गीत सुनते सुनते उनकी आँखें डबडबा आई थी। भाभी जी सचमुच भक्त बन चली थी। रात मैंने इन्हें यह बात बतलाई तो ये फीकी सी हँसी हंसकर बोले, तुमसे बड़ा पागल मैंने दुनिया में नहीं देखा। तुम क्या सोचती हो? भाभी ने उसे भजन के रूप में अप्रिशिएट किया। तो और क्या? ये सिर हिलाकर चुप हो गए। कुछ देर अपने आप में ही डूबे रहे। फिर एकाएक बोले, तुमने देखा लॉन में झूला पड़ गया है? हाँ देखा क्यों नहीं? मैं तो हमेशा यही सोचती थी कि इतना सुंदर बगीचा झूले के बिना एकदम अधूरा लगता है। अतुल भैया ने अपने बंगले के, लेकिन अतुल भैया के बंगले में जरा भी रुचि ना दिखाते हुए मेरी बात काट कर इन्होंने कहा, तुमने मार्क किया नहीं होगा। ड्राइंग रूम की कॉर्नर टेबल वाली वह मूर्ति भी गायब है। अरे हाँ, तभी ना वह जगह कुछ बदली बदली सी लग रही है। अच्छा ही हुआ। क्या मूर्ति थी? देखने में भी शर्म आती थी। पता नहीं लोगों को ऐसी चीज़ों में क्या आर्ट नजर आता है। मैंने उस नग्न काष्ठ शिल्प की कल्पना मात्र से ही सिहरते हुए कहा, और वे खजुराहो के पेंटिंग्स भी नजर नहीं आए। और वे गिलास जो पिछली बार भाभी प्रदर्शनी मेले में लाई थी, वे भी इस बार नहीं दिखे। छी, क्या डिजाइन था। मड़ी, तुम्हारे मन में इन बातों का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। कैसा सिग्निफिकेंस? तुम्हारा तो बस भगवान ही मालिक है, इन्होंने खींच कर कहा। तुमने तो इस पर भी गौर नहीं किया होगा कि ऊपर वाली छत पर रेलिंग्स लगा दी गई हैं। जी हाँ, किया है, खूब गौर किया है, मैंने भी तुनक कर कहा। भाभी जी ने कहा कि बच्चों के गिरने का डर होता है, इसलिए लगवा दी है, और ठीक भी है, मुझे खुद हमेशा डर लगा रहता था। क्या खाक ठीक है, कौन से बच्चे अब गिरने को हैं? श्रद्धा क्षमा क्या पहली बार आई हैं यहाँ? शायद भाभी जी आने वाले बच्चे के बारे में सोच रही होंगी, मैंने अकारण शर्म से लाल लाल पड़ जाते हुए कहा। लेकिन मेरी लाज भीनी मुखमुद्रा पर इन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया।
शून्य में निहारते हुए से बोल उठे, यही तो मैं सोच रहा हूँ, भाभी जी कौन से बच्चे के लिए यह सारा आयोजन कर रही हैं? मैं चौंकी, सचमुच भाभी जी कौन से बच्चे के लिए यह सारा आयोजन कर रही हैं? इन्होंने खुद ही तो बताया था कि भाभी माँ कभी नहीं बन सकती हैं। एक जरा सी दुर्घटना जीवन भर के लिए यह अभिशाप दे गई थी। शादी के पहले ही वर्ष में मातृत्व के अंकुर फूटे थे, पर सीढ़ियों से गिरने का निमित्त मात्र हुआ और सब कुछ समाप्त हो गया, हमेशा के लिए। तब से भाभी जी मानो पहली सी रही ही नहीं। ताश, घुड़सवारी, शिकार तरह तरह के शौक उन्होंने पाल लिए और वे भी सारे मर्दाने जैसे अपने नारित्व के अपमान का विधाता से बदला ले रही हूँ। भाई साहब भी तब से बस खाओ पियो मौज करो के कायल हो गए थे। कुछ लोग इस आघात से जीवन भर के लिए टूट जाते हैं, पर इस दंपत्ति ने इस दुख को बड़ी दिलेरी, बड़ी मस्ती के साथ झेला था। मन का सारा संचित स्नेह इन पर, अपने मुन्ना पर उड़ेल कर वे संतुष्ट थे। लेकिन निराशा आशा में भी बदली जा सकती है। चिकित्सा शास्त्र कितना आगे बढ़ गया है। अभी पिछले ही दिनों तो जबलपुर की हमारी पड़ोसिन को शादी के 18 साल बाद लड़की हुई है। सुनिए, मैंने इन्हें झकझोरते हुए कहा, ऐसा भी तो हो सकता है भाभी जी ने कोई ऑपरेशन करवाया हो और वह सफल रहा हो। मैं कुछ देर तक उत्तर की प्रतीक्षा करती रही, पर वे सोए ही रहे। सोने का नाटक भी कर रहे हों तो पता नहीं, पर मेरे मन में उठती शंकाओं का तूफान रात भर मुझे जगाए रहा। उसके पाँच छः दिन बाद सिनेमा जाने के लिए हम लोग तैयार हो ही रहे थे। मेरे स्टॉक की सारी साड़ियों को डिस्कार्ड करने के बाद भाभी जी ने अपना वार्डरोब खोलने के लिए कहा। यहाँ कोई नई बात तो नहीं थी। साड़ियों की उन्हें क्रेज़ थी और वे हमेशा अपनी मड़ी को गुड़िया की तरह सजा कर ले जाना चाहती थी। साड़ियों का ढेर उलटते पलटते एक बाबा सूट हाथ आ गया। क्रेमलिन पेंटिंग किया हुआ एक नाव में दो बच्चे बैठे हुए थे। यह आपने किया है? मैंने बड़ी उत्सुकता से पूछा। अरे अरे, इसे क्या कर रही हो? वे जूड़ा बांधते बांधते ड्रेसिंग टेबल से उठाई और करीब करीब छीन कर ही वह सूट मेरे हाथ से ले लिया। मैंने बहुत अपमानित अनुभव किया।
सूट रखने के लिए उन्होंने जो कप्पा खोला, उसमें और भी सूट्स की झलक मैंने देखी। साथ ही चाबी वाले खिलौने भी। निश्चय ही ये खिलौने मेरी बच्चियों के लिए नहीं थे, नहीं तो इतने दिन अलमारी में बंद न रहते। तो फिर ये किसके लिए थे? वे कपड़े, वे खिलौने, वह झूला, यह सब किसके लिए था? उस रात अपना कौतूहल दबाए रखना मेरे लिए असंभव हो गया। ये बड़ी गंभीरता से मेरी बात सुनते रहे। उनके माथे पर सलवटों की भीड़ बढ़ती जा रही थी। मेरी बात समाप्त हो जाने के बाद भी बड़ी देर तक मुझे निहारते रहे। इतने कि मुझे संकोच हो आया। मड़ी, मैंने प्रश्नार्थक नज़रों से देखा भर। मेरी एक बात रखोगी? कहिए तो। मना तो नहीं करोगी? स्वर में अजीब सा अनुनय था। आप कहिए भी, मैंने खींच कर कहा, इस बार जो बच्चा होगा, क्या भाभी जी को दे सकोगी? मैं सन्न रह गई। इन पुरुषों को क्या हो जाता है? बच्चे देने की बात ऐसे कहते हैं जैसे घर की कोई चीज़ उठाकर दे देनी है। नौ महीने कैसी कैसी मुसीबतें उठाकर वह जीव पाला जाता है, इन्हें क्या पता। तुमने मेरी बात का उत्तर नहीं दिया मड़ी। इन्होंने अधीर स्वर में पूछा, अगर लड़का हुआ तो? मैंने कांपते स्वर में कहा तो क्या हुआ, घर ही में तो रहेगा, कहीं दूसरी जगह तो देना नहीं है। अच्छा जाने दो, लड़का नहीं देंगे, पर लड़की हुई तो तब तो दे सकोगी ना। मेरा मन रो उठा। लड़की क्यों दे दूँगी, वह तीसरे नंबर पर जन्म लेगी इसलिए? क्या वह भी श्रद्धा क्षमा की तरह मेरे रक्त मांस का अंश नहीं होगी? अधिक सोचना मेरे लिए असह्य हो गया। खींचकर मैंने कहा, बात मैंने कहाँ शुरू की थी और आप उसे कहाँ ले आए? भगवान चाहेगा तो ऐसी नौबत नहीं आएगी। भाभी जी को किसी का बच्चा नहीं लेना पड़ेगा, मुझे विश्वास सा हो गया है। तुम्हारा विश्वास अगर सच में बदल जाए तो वह सबसे ज़्यादा खुशी की बात होगी। पर मेरे मन में दूसरी ही शंका उठ रही है। मुझे रह रहकर भाभी जी के लिए डर हो आता है। डर? कैसा? मैं आंखें फाड़े उन्हें देखती रही। मुझे लगता है उनका इमोशनल ब्रेकडाउन हो रहा है। हमेशा वे शो ऑफ करती रही हैं कि वे बहुत खुश हैं। संतान का अभाव उनके लिए कोई महत्व नहीं रखता, पर यह तो प्रकृति के विरुद्ध लड़ना हुआ ना। उनके सबकॉन्शियस में कहीं गहरे यह बात हमेशा से रही होगी। बढ़ती उम्र के साथ अब अपने ऊपर उतना नियंत्रण नहीं रह गया, इसलिए वे सारी सुप्त इच्छाएँ सतह पर आ गई हैं। अपनी कल्पना ही में उन्होंने एक सृष्टि रच डाली और उसी को लेकर वर्तमान को भूल जाना चाहती हैं। मैं विस्फारित नेत्रों से इन्हें देख रही थी। स्थिति का यह पहलू मेरे दृष्टिपथ में कभी नहीं आता। पति के लिए पहली बार मन में उतनी श्रद्धा हुई। व्याकुल स्वर में पूछा, लेकिन इसका अंत क्या होगा? मेंटल हॉस्पिटल। आखिर अपने को कोई कितने दिन तक छल सकता है? मैं स्पष्ट देख रहा हूँ कि वे अंदर ही अंदर गली जा रही हैं, जली जा रही हैं। कहीं से एक बच्चा लाकर उनकी गोद में डाल देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जीवन का यह खालीपन उन्हें खा जाएगा। अब की भाई साहब आए तो आप कहिएगा उनसे। छी, पागल हुई हो? इतनी नाजुक बात मैं उनसे कह सकूंगा? कहना होगा, तब हिम्मत करके भाभी से कहूँगा। नाराज भी हो लेंगी तो कोई बात नहीं, पर भाई साहब से मैं तो सोच नहीं सकता। उस रात देर तक हम लोग बातें करते रहे। बातें ये कर रहे थे, मैं तो केवल सुन भर रही थी और मेरी आंखों के सामने उन्नीस बीस साल की नववधू के रूप में भाभी जी का चित्र साकार हो रहा था। बारह वर्ष का किशोर देवर उनका पल्ला एक पल को भी नहीं छोड़ता। लाड दुलार की, स्नेह ममता की ऐसी वृष्टि उस मातृहीन बालक पर होती रही कि आज सत्ताईस वर्ष बाद भी, दो बच्चों के पिता का पद पाने के बाद भी भाभी उसके लिए माँ ही बनकर रह गई है। इन्होंने ही बताया कि भाई साहब के मित्रों ने कई बार किसी अनाथ को गोद लेने का सुझाव दिया था, पर भाई साहब कभी राजी नहीं हुए। अपना मुन्ना है तो, वे हमेशा कहते। शायद इसीलिए भाभी जी ने भी कभी अनुरोध नहीं किया। सबने यही समझ लिया था कि वात्सल्य का वह स्रोत हमेशा के लिए सूख गया है। लेकिन यह समझना कितनी भूल थी। दिन इसी तरह बीत रहे थे। सैर सपाटे, सिनेमा, गपशप, कहीं कुछ कमी नहीं थी। पर मैं खूब जानती थी कि इनका मन किसी में भी नहीं है और कार्यक्रम इनके लिए मात्र फॉर्मेलिटी रह गए थे। भाभी की आंख बचाकर जब भी उनके चेहरे की ओर देखते तो इनके अपने चेहरे पर अपार करुणा छा जाती। उस दिन दोपहर को बैठे बैठे बोर हो गए तो भाभी जी ने कहा, चला मुन्ना स्पैलाडोन खेलें। ये चुपचाप उठकर बोर्ड और कॉइन निकाल लाए। भाभी जी के बेडरूम में ही खेल जम गया। वे बोली, बड़ा प्रोफेसर बनता है, मुझे हरा के देख।
स्टेक से खेलना है, इन्होंने चुनौती दी। हाँ, लेकिन रेट अपना बड़ा होता है। तुम्हें हरा दूं तो एक साड़ी ले देना। बस, सिर्फ साड़ी? हाँ, वह भी जानकी लाल की दुकान से। मड़ी, तू गवाह रहना, एक साड़ी कमीशन में तुझे भी मिल जाएगी। मैं टेबल क्लॉथ काट रही थी। मैंने चुपचाप सहमति सूचक गर्दन हिला दी। और भाभी, अगर मैं जीत जाऊं तो? तो तुम्हें एक एम्बेसडर खरीद देंगे। कार नहीं, जूता। हम दोनों देवरानी जिठानी खिलखिलाकर हंस पड़े। पर ये उसी गंभीरता से बोले, नहीं भाभी, अगर मैं जीत जाऊंगा तो आपको मेरी एक बात रखनी होगी। कौन सी? जो मैं कहूँगा वही। अरे वाह, यह तो ब्लैक चेक पर दस्तक करने जैसा हुआ। खैर, तुम्हारी सराफत पर भरोसा है हमें, भाभी जी ने कहा और वे खेल में जुट गए। मेरा ध्यान अपनी कढ़ाई में था। फिर भी मैं देख रही थी कि भाभी जी खेल को खेल समझकर खेल रही थी, पर ये जैसे किसी निश्चय के साथ एक एक कॉइन उठा रहे थे। एक एक शब्द बनाने से पहले इतनी इतनी देर सोचते, मानो स्पेलेडॉन ना हो, शतरंज हो। एक घंटे की बोरियत के बाद खेल खत्म हुआ। ये जीते थे और काफ़ी अंकों से। इन्होंने भाभी जी की ओर देखा, पर उसमें विजय की चमक नहीं थी। मैं चाय बना लाऊं? मैंने अपनी घबराहट को छिपाते हुए कहा। अरे, इतनी धूप में कौन चाय पिएगा, फ्रिज से ऑरेंज निकाल कर ले आओ। भाभी जी कहती रह गई, पर मैं भागी सीधी रसोई की ओर। थोड़े से पापड़ तले, चिप्स तले, टोमेटो सॉस निकालकर ब्रेड के सैंडविच बनाए, फिर चाय बनाकर इस ढेर सारे नाश्ते के साथ कमरे में प्रवेश किया। कमरे में देखा विस्फोट हो चुका था और उसके आघात से स्तब्ध दोनों मौन बैठे थे। ये खिड़की के पर्दे हटाकर बाहर की चिलचिलाती धूप में झुलसते लॉन को देख रहे थे। भाभी जी स्पेलोडॉन के अक्षरों को करीने से जमा कर डिब्बे में रख रही थी। मैंने हौले से स्टूल खिसकाकर उस पर चाय की ट्रे रखी, पर कमरे की निस्तब्धता में वह आवाज़ भी भारी लग रही थी। भाभी जी ने सिर उठाकर देखा, एक अजाना दुख उनके चेहरे पर आकर ठहर गया था, पर दूसरे ही क्षण चेहरा निरभ आकाश की तरह साफ हो गया। बाप रे, इतना नाश्ता! मुन्ना देख तो, तली हुई चीज़ें बहुत खाने लगी है तू आजकल, मुझे तो पता ही नहीं था, अभी इसने बताया।
यू इम्पेशेंट फूल्स, छुटकी को पाँच साल की तो होने देते। खींचतान करके अपने स्वर में वे जो हँसी का पुट ले आई थी, उससे मन और भारी हो आया। जैसे तैसे चाय गटक कर ये उठ खड़े हुए और बोले, जरा सिटी तक जा रहा हूँ, कुछ काम तो नहीं है? कोई ज़रूरत नहीं है जाने की। क्या मतलब? जरा ज़रूरी काम था, इन्होंने हकलाते हुए कहा। यहाँ बैठो, तुम्हें कोई काम नहीं है, मैं जानती हूँ। अपनी बात का जवाब भी नहीं चाहोगे क्या? अब मैंने उठना चाहा चाय का सामान समेटने के लिए, पर उन्होंने मुझे हाथ पकड़कर बिठा लिया और ट्रे उठाकर पलंग के नीचे सरका दी। मजबूर होकर हम लोग अपनी जगह बैठे रहे। भाभी जी ने कहा, मड़ी, मुन्ना ने सलाह दी है कि मैं कोई बच्चा गोद ले लूँ। अच्छा बता, जिसके पास अपना बच्चा हो वह क्यों इस चक्कर में पड़ेगा? हम लोगों ने चौंक कर देखा, क्या भाभी जी का दिमाग सचमुच गड़बड़ा गया है? पर उनका ध्यान हमारी तरफ नहीं था। उन्होंने तकिए के नीचे से एक मखमली पर्स निकाला। पर्स में चमड़े का एक मनी बैग था। उसके भीतर प्लास्टिक कवर में लिपटा हुआ एक फ़ोटो था। फ़ोटो निकालकर उन्होंने हमारे सामने किया। डेढ़ दो साल के बच्चे की फ़ोटो थी, एकदम बाल कृष्ण की तरह, घुंघराले बाल, बड़ी बड़ी आंखें, छोटे छोटे होंठ और उनमें से झांकते हुए नन्हे नन्हे दांत। यह कौन है भाभी? मैंने सांस रोककर पूछा। यह तुम्हारे भाई साहब का लड़का है, भाभी ने शांत स्वर से कहा, पर बात जैसे उबलते तेल की तरह कानों में जा पड़ी। फटी फटी आंखों से बस फोटो को निहारते ही बन पड़ा। तुमने पूछा नहीं इसकी माँ कौन है? उन्होंने फिर उसी शांत स्वर में कहा। फिर हम लोगों को चुप देखकर खुद ही बोल उठी, इसकी माँ है रानी केशव देवी। रानी केशव देवी? मेरे अवचेतन में वह सुंदर सौम्य चेहरा धीरे धीरे उभरने लगा था। उनका नाम पहली बार नहीं सुना था। वे भाई साहब के मुवक्किलों में से थीं। छत्तीसगढ़ की किसी छोटी मोटी जागीर से समृद्ध थी। छोटी उम्र में विधवा हो जाने पर देवरों ने मिलकर सारी जागीर हथिया ली थी। पिता के आश्रय में ससुराल के वैभव को भूलती जा रही थी कि पिता भी चल बसे। भाइयों ने दहेज की जमीन पर भी उनका हक मानने से इनकार कर दिया। तब से बेचारी अदालतों और वकीलों के दफ्तरों के चक्कर काटती हुई सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई थी। दिल्ली के एक सुविख्यात एडवोकेट के साझे में भाई साहब उनका केस लड़ रहे थे।
पहले पहल नाम सुना था तो हम लोग बहुत हंसे थे, पर एक बार वे भाभी से मिलने आई थी, तब उन्हें देखा था। उनका निराभरण सौंदर्य देखने वालों को बांध लेता था। बातचीत भी अत्यंत सौम्य और शिष्टतापूर्ण थी। राजघराने की छाप उनके प्रत्येक पदन्यास में थी। अपने को छोटा किए बिना विनयशील कैसे हुआ जाता है, यह उन्हें देखकर पता चलता है। और यही रानी केशव देवी भाई साहब के बच्चे की माँ है। अपनी विचार तंद्रा से उबर कर मैंने कहा, ये कभी के उठकर जा चुके थे। भाभी जी उस चित्र की ओर टकटकी लगाए देख रही थी। यह कैसे संभव है भाभी जी, यह कैसे हो सकता है? मैंने बच्चों की तरह मचल कर कहा। मेरी डबडबाई आंखों को देखकर भाभी जी ने मेरा सिर अपनी गोद में ले लिया। इसमें असंभव क्या है मणि? क्या दुनिया में ऐसा कभी होता नहीं? दो एकाकी आत्माएं एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो हमेशा यही होता है। आपको गुस्सा नहीं आता? आपका खून नहीं खौल उठता? मैंने हैरानी से कहा, किस पर गुस्सा करूं? रानी पर? उस पर क्या गुस्सा करूंगी जो मैं नहीं दे सकी, वह दान देकर वह तो चली गई। चली गई? कहाँ? वहीं जहां दुखी मनुष्यों को शांति मिलती है। पुत्र जन्म के आनंद से लोक लाज का डर ज्यादा बड़ा था। बेचारी उसे सह नहीं पाई। और तेरे भाई साहब पर क्या नाराज होऊंगी मैं? मणि, समर्पण के लिए उत्सुक नारी को जो लोग लौटा सकते हैं वे देवता होते होंगे। पुरुष इतने निस्पृह नहीं होते, दार्शनिक अंदाज में उन्होंने कहा। उफ, आप कितनी शांति से सारी बातें सोच सकती हैं। मैं होती तो दुख से, ईर्ष्या से जल ही जाती। मेरे स्वर में बला की उत्तेजना थी। पर भाभी जी ने उसी शांत स्वर में कहा, यह शांति क्या एक ही दिन में पाई है पगली? कितनी रातें जाग कर काटी हैं, कितनी बार आत्महत्या करने को जी चाहा है, कितनी ही बार घर छोड़ने को पांव उठे हैं, लेकिन जिसे तन मन से चाहा है उसका मुंह इतनी आसानी से कहीं छूटता है? तब याद आए थे ठाकुर जी। सुना था उनमें अपने को लीन कर देने से शांति मिलती है, संतोष मिलता है। सोचा चलो यही सही, पर वहाँ ठाकुर जी के स्थान पर उसी की मूर्ति नजर आने लगती है। धूप दीप नैवेद्य कुछ भी याद नहीं रहता, बस उसी को देखती रहती हूँ। उसी को किसको?
पर भाभी जी ने जैसे मेरा प्रश्न सुना ही नहीं, बोलती चली गई। बस एक बार ही तो देखा था, तब उसे। तब उनके स्वभाव में एकाएक बदलाव आ जाने से मैं चिंतित हो उठी थी। पति का मन घर से बाहर चला गया है। यह जानने के लिए पत्नी को किसी विशेषज्ञ से सलाह नहीं लेनी पड़ती। उनकी उदासीनता का सुराग लेते हुए पहुँच गई थी मैं, महाकालेश्वर मंदिर के पास की उस गली में। महाकालेश्वर? ये अपने उज्जैन वाले? हाँ, वहाँ एक सीलन भरी गंदी सी गली में अपना लाल छिपा रखा है उन्होंने। रानी की बूढ़ी दाई उसके पास रहती हैं, उसी से सारा इतिहास मालूम हुआ। भाई साहब को पता है? नहीं, मैंने ही बताने के लिए मना कर दिया था। बेचारे सारी बात इतनी गुप्त रखना चाहते हैं, सो चुप ही रही। यह कहकर वे एक सुखी सी, करुण सी हँसी हंसती। मुझे तो उनकी ओर देखने की हिम्मत नहीं हो रही थी। वे अपने से ही बोले जा रही थी। वहाँ उस गंदी सी जगह में उसे डाल रखा है और यहाँ यह इतना बड़ा घर सूना पड़ा हुआ है। कहते हुए उन्होंने सख्ती से अपने होंठ भींच लिए, शायद रुलाई रोकने के लिए। मैं उठ खड़ी हुई। कमरे में अंधेरा घेर आया था। मैंने स्विच के लिए हाथ बढ़ाया कि वे बोली, अभी अंधेरा ही रहने दे और देख, मुन्ना को तू जरा ठीक से समझा देना। बेचारा अपने भाई को बहुत चाहता है। अंधेरे में उनकी आवाज़ ऐसी लग रही थी जैसे बहुत दूर से आ रही हो। लेकिन प्रतिमाएँ किसी के कहने से बनती नहीं और बिखरती हुई प्रतिमा को जोड़ना तो और भी कठिन काम है। लेकिन भाई साहब को लेकर इनकी यही अवस्था थी। बचपन से जिन्हें देवता समझ मन मंदिर में ऊँचा सा आसन दे दिया था, उसके विषय में यह अविश्वसनीय तथ्य इन्हें बुरी तरह झकझोर गया था। अंदर ही अंदर जैसे ये एकदम टूट से गए। भाभी जी के लिए जब तक इनका मन चिंतित था, तब तक तो ये मुझसे भी कभी कभार कुछ कहकर मन हल्का कर लेते थे। पर भाई साहब को लेकर इनके मन में जो व्यथा थी, आक्रोश था, उनमें ये किसी को साझेदार नहीं बनाना चाहते थे। दिन भर किसी रूठे हुए बालक की तरह गुमसुम अपने में खोए रहते और भाभी जी इन्हें वही ट्रीटमेंट दे रही थी जो एक माँ अपने रूठे हुए बच्चे को देती है, अर्थात खाने पीने की व्यवस्था में कोई कसर नहीं, पर एक बार भी रूठने का कारण नहीं पूछा गया। मैं इस औरत को देखकर हैरान थी। कौन कह सकता था कि यह अपने मन में ज्वालामुखी छिपाए है। उसी उत्साह से घर गृहस्थी की, जमीन जायदाद की छोटी मोटी बातों की खोज खबर ले रही थी। भाई साहब की हर चिट्ठी पर पहले की ही तरह पुलकित हो रही थी।
और पिछले दो तीन दिनों से उनकी व्यस्तता का अंत नहीं था। दिन भर अपने सुंदर अक्षरों में निमंत्रण लिखती रहती थी। उन्हें टाइप किए निमंत्रणों से बड़ी चिढ़ थी। कहती, इसे पर्सनल टच नहीं आता है। सारी हलचल से बेखबर ये पुस्तकों में सिर डाले बैठे रहते थे। कार्यक्रम से ठीक एक दिन पहले भाभी जी से सब्र नहीं हुआ। तैश में उन्होंने इनके हाथ से किताब छीनकर ज़मीन पर फेंक दी। ओ स्कॉलर महाशय, कभी झूठ मूठ को ही पूछ लिया करो, कुछ काम तो नहीं। फरमाइए, उन्होंने हथियार डालते हुए कहा, शुक्र है भगवान का, जल्दी से होश में आ गए। जल्दी से गाड़ी निकालकर सिटी में दौड़ जाइए। चंद्रलोक क्वालिटी नंदवन, जहाँ ठीक समझो कल शाम के लिए पंद्रह टेबल्स बुक करके आओ। और दिमाग से काम लेकर जरा ढंग का मेनू भी ऑर्डर करके रखना। याद है ना, कल दो जून है, कि उसकी भी याद दिलानी होगी। दो जून? तो गोया आप शादी की सालगिरह मना रही हैं। आपको कोई ऐतराज़ है? अब देवर भाभी की व्यंग्योक्तियों से घबराकर मैंने बीच में ही स्वर साधना चाहा। भाई साहब नहीं है ना, इसलिए ये कह रहे हैं। नहीं है तो क्या हुआ? ही श्योर टू कम, आज शाम नहीं तो सुबह। वह यहाँ होते हैं कि नहीं, देखना। लेकिन मणि, तेरा दूल्हा इतना भोला नहीं है जितना तू समझ रही है। मुझे सब पता है इसके दिमाग में क्या खुराफातें हो रही हैं। आप ठीक समझ रही हैं भाभी, इसलिए लगे हाथों हमें प्रमोशन दे दीजिए। हम लोग कौड़े कनाल जाना चाह रहे थे। मणि के भाई कब से बुला रहे हैं। सारी छुट्टियां यहीं बीत जाती हैं, फिर जाना नहीं हो पाता। मैं तो हैरान रह गई, यह प्रोग्राम इन्होंने कब एकाएक बना लिया, पता ही नहीं चला। भाभी जी का चेहरा भी सफ़ेद पड़ गया था। सपाट स्वर में बोली, यह एक्सटेम्पोर प्रोग्राम शायद उनके आने की खुशी में बन गया है। क्यों? कुछ देर ये बुत बने खिड़की के पार देखते रहे, फिर एकाएक अपने में जैसे बल भर कर बोले, भाभी तुमने ठीक ही समझा है। मैं किसी भी तरह उनका सामना नहीं कर सकता। मैं तुम्हारी तरह महात्मा नहीं हूँ, हाड़ मांस का साधारण मनुष्य हूँ। सच, भाभी जी के स्वर में ऐसी धार थी कि कलेजे पर एक खरोंच सी उभर आई। तो मुन्ने मियाँ, तुम्हारे आसपास और भी लोग हैं जो तुम्हारी तरह हाड़ मांस के मनुष्य हैं। उन्हें देवता समझकर अपने को छलते क्यों हो?
यह सीधी और तीखी बात उन्हें बेतरह तिलमिला गई। कुछ देर तक बड़ी घुटन भरी शांति रही। फिर ये बोले, बड़ी ही करुण आवाज़ में, भाभी, तुम्हारे प्रति इस अन्याय की कल्पना मात्र से मेरा अंतःकरण जला जाता है। मैं उन्हें कभी क्षमा नहीं कर सकता। तुम कर सकती हो, मैं नहीं कर सकता। और ये दोनों हाथों में मुँह छिपाकर रो पड़े। उस सुदीर्घ छह फुटे व्यक्तित्व को यूँ बच्चों की तरह बिलखता देख मैंने तो मुँह फेर लिया। भाभी जी अब अपनी जगह पर बैठी न रह सकी, उठकर इनके पास गईं और इनके मस्तक को अपने दोनों हाथों से सहलाने लगी। बोली, कुछ नहीं। इतने दिनों की संचित रुलाई को उन्होंने बह जाने दिया। उस मूक नाटक की दर्शक बनी मैं नौकरों की आहट मात्र से चौंक उठती थी, पर उन दोनों को कोई चिंता नहीं थी। इन्हें संभलने में कुछ देर लगी। वे उतनी देर वहीं उनके पास खड़ी रहीं। फिर अपनी कुर्सी पर बैठते हुए बोली, मुन्ना, उन्हें क्षमा करना क्या इतना कठिन है? उनका अपराध क्या इतना बड़ा है? मेरे इतने बड़े अपराध को भी तो वे ज़िंदगी भर क्षमा करते आए हैं। कभी एक दिन भी मुझे अपने पर लज्जित नहीं होने दिया। इस बात को क्या हम एकदम ही भूल जाना होगा? हम लोग ठगे से उनकी ओर देखते रह गए। वो अपनी संतानहीनता को वे इतना बड़ा करके देखती होंगी, हमें नहीं मालूम था। सच तो यह था कि हमें उनके विषय में जो भी मालूम था, वह कितना थोड़ा, कितना अधूरा था। उसका आजकल पल पल पर अनुभव हो रहा था। अश्रु विगलित कंठ से इन्होंने कहा, भाभी, अपने को बहलाने के लिए तुम कितनी ही बड़ी बड़ी बातें कर लो, पर मेरी आँखों को तुम धोखा नहीं दे सकती। यह दुख, यह संताप लेकर तुम अंदर ही अंदर घुलती जा रही हो। मैंने जिस दिन घर में पाँव दिया, उसी दिन जान लिया था कि ऑल इज़ नॉट वेल. चाहो तो मणि से पूछ लो, लेकिन मुझसे किसी ने कुछ नहीं पूछा। वे बोली, मेरे दुख का कारण जानना चाहता है ना, तो दो दिन ठहर जा, अपनी आँखों से भाई साहब को देख लेना। बाहर वालों के लिए तो वे वही पहले जैसे अक्खड़ और मौजी प्राणी हैं, पर मुझे पता है उनमें पुराना कुछ भी नहीं रह गया है। उनकी हँसी, उनकी मस्ती इतनी खोखली हो गई है कि सुनकर रोना आता है। और जानते हो ऐसा क्यों होता है? यहाँ होता है सिर्फ उनका शरीर, प्राण समाये रहते हैं अपने कलेजे के टुकड़े में। यह सुख जीवन में उन्हें इतनी देर से मिला है कि पल भर का बिछोह भी वे सह नहीं सकते। इस तरह टुकड़ों में बंटकर जीना क्या सहज है, बता तो।
इसका एक ही हल है भाभी, और वह तुम जानती हो, इन्होंने संकोच से भरकर कहा। मैं तो जानती हूँ, पर इन्हें जो हिम्मत नहीं पड़ती। बाईस साल साथ रहकर मुझे इतना ही तो परखा है। यह अविश्वास, यह परायापन देखकर सोचती हूँ, क्या जीवन भर में यही कमाया है? तू तो देख रहा है ना, मैं तो आंचल फैलाकर उनके लाडले के स्वागत के लिए तैयार बैठी हूँ। बस सिर्फ एक हसरत थी, वे उसी पुराने विश्वास के साथ कहते, शीलू मुझसे गलती हो गई है, लेकिन अब इस भूल को तुम्हें निभाना ही होगा। बस सिर्फ इतना ही। तुम ही बताओ, क्या इतना भी चाहने का मेरा अधिकार नहीं है? Is it asking too much? Tell me, is it asking too much? सिसकियों में डूबा हुआ भाभी जी का यह प्रश्न उस बड़े से हॉल में प्रतिध्वनित होता रहा। आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें और हाँ, अगर आप इसी तरह की हृदय स्पर्शी मनोरंजक कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़ना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ। तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।